मध्य प्रदेश में तुरे इस तरिये पंचायत और निकाय चुनाओं को लेकर सरगर्मी तेज है इस बीच टिकेट ना मिलने से कॉंग्रिस में बगावती सुर उठने लगे हैं जिसको लेकर PCC चीफ कमलनाथ ने अपने कारेकरताओं के नाम संदेश दिया है उन्होंने पार्टी कारेकरताओं को निराश ना होने को कहा है सुनिए उमीदबार नहीं बन पाए साथियों को निराश होने की बिलकुल जरूद नहीं है मैं आपके साथ हूँ आपकी अवाज बनकर आपके भवेशी के लिए लड़ रहा हूँ और लड़ता रहूँगा चुनाब में उमीदबार तो हमेशा एक साथी होता है परन्तु चुनाब प्रतेक कारे करता लड़ता है और जीतता है आपकी जीत पार्टी की जीत होती है उदर मुरैना में मिलावट के खिलाप रश्रासन की कारवाई लगातार जारी है सिविल लैंड पोलिस ने एक ओटो से देड़ कुंठल पनीर पकड़ा बाद में इसकी सुचना पोलिस ने खादे सुरक्षा विभाग को दी सुचना के बाद मौके पर पहुझी खादे विभाग की टीम ने पनीर के चार सेंपल लेकर भोपाल भेजे और पनीर वापस डेरी संचालक को सौब दिया बताय जा रहा है कि ये पनीर जोरा से मुरेना लाय जा रहा था इस बीच पुलिस ने इसे पकड़ लिया खादे विभाग की टीम का कहना है कि जाच के बाद मामले में आगे की कारवाई की जाएगी वहीं मुंगेली में मरीज की परिजनों ने एक डॉक्टर की जम कर पिटाई कर दी मामला लॉर्मी के 50 बिस्तर मात्रो शिशु अस्पताल का है डॉक्टर पर आरूप है कि उसने समय पर इलाज नहीं किया जिसके चलते मरीज के परिजन नाराज हो गए और डॉक्टर को पीड दिया पूरे घटना करम का वीडियो भी सामने आया है जिसमें दो यूबक डॉक्टरों को लगातार थपण मार रहे हैं वहें मार पीड से नाराज हस्पताल के स्टाफ ने घटना के विरूद में प्रदर्शन शुरू कर दिया लॉर्मी के सरकारी हस्पताल में OPD सेवाएं बंद कर दी गई हैं डॉक्टर सिर्फ एमरजंसी सेवाएं बस देख रहे हैं पोरे मामले में लॉर्मी धाना पुलिस ने चार योबकों को हिरासत में ले लिया है पुलिस ने डॉक्टरों के शिकायत पर तो मामला दर्ज कर लिया है खबर शाजापुर से अब आपको बताते हैं जहां वाहन चुराने वाली गैंग का पुलिस ने खुला सा किया है मामले की बाइक चुराने वाले आरूपी और खरीदने वाले आरूपी को इस मामले में गिरफतार किया गया है कारवाई के दौरान पुलिस ने पांच लाख रुपे की आठ बाइक बरामत की है इससे पहले ओपरेशन हेलो के तहट पुलिस ने पांच लाख कीमत के 40 मोबाईल उनके मालिकों तक पहुचाये थे एसपी के चार जुलिते ही जले के तीन कंजर डेरों में दविश्ट देकर 51 बाइक समित अन्य सामान बरामत किये थे जिसके कीमत 30 लाख रुप से अधिक थी इसके साथी पुलिस ने 18 आरुपियों को गिरफतार किया था मैं दौर में जांसी की रानी लक्षमी भाई के बलिदान दिवस पर आउजित कारेकरम में बीजेपी के वरिष्ट नेता सत्ते नारायंड सतन ने बीजेपी बन जम करने शाना साथा सत्ते नारायंड ने कहा कि जो लोग मुखोटा लगा कर बात करते हैं उनकी असलियत हमें समझनी होगी आज बीजेपी में हर किसी को एंट्री मिल रही है ये देखते ही नहीं कि वो दलबदलू है गद्दार है या क्या है ऐसे लोगों को वोट के लिए अपने दल में शामिल कर राश्टर भक्त का खिताब दिया जा रहा है कॉंग्रेस में अब जितने भी नेता बचे हैं वो ना तो दलबदलू हैं ना गद्दार हैं वो समाज, देश और पायटी के प्रतिस्समर पित नेता हैं इंद्रा जी के समय में जो हालत हमारी थी अब वही हालत कॉंग्रेस की हो गई है जो लोग मुखोटा लगा लगा करके बात करते हैं, जो लोग किसी बात का परहज किये भी ना भार्टी जन्ता भार्टी के अब आप देख रहे होगे आओ, आजाओ, आजाओ, भराते जाओ, भराते जाओ आज मैं एक बात निस्टन कोई भाव से कह सकता हूँ कि कांग्रेस में जितने भी बचे जितने भी बचे, वो ना तो दल बद्लू है, ना गद्दार है वो निस्टन्दे, देश, समाज और संगठन तीनों के प्रति समर्पित कारी करता है जो आपने हिट की कामना नहीं करते, राइट हिट की कामना करते जिए उन उद्देश्यों के लिए लड़ रहे है और सम estim चनता बार्टी जनता-पार्टी जिवास का उत्धोश करती थी अज भारती जनता पार्टी की इसस्थिति वो है, जो माता इंडीरा के समय आपकी थी और माता इंडीरा के समय, जो इसस्थिति हमारी थी वो तुमारी